नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम संज्ञा पढ़ेंगे। आपको तो चला मालूम है कि अभी हम व्याकरण कर रहे हैं, तो आज का जो हमारा व्याकरण है वो संज्ञा टॉपिक पर है। ठीक है, तो चलो हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं। बच्चों, पहले मैं आपको संज्ञा के बारे में बताऊंगी, फिर मैं आपको कुछ प्रश्न दूंगी, वो आपका होमवर्क है, आप लोग उसको उसे करना है। ठीक है, तो चलो हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं। संज्ञा वे शब्द जिनके किसी व्यक्ति, पशु, पक्षी, वस्तु, स्थान या भाव का बोध होता है उसे संज्ञा कहते हैं। सबसे पहले संज्ञा किसे कहते हैं? तो वे शब्द जिनके जिनसे किसी व्यक्ति, पशु, पक्षी, वस्तु, स्थान या किसी भाव का हमें बोध होता है उन्हें हम संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्तियों के नाम के लिए, जैसे किसी का नाम कमला है, गणेश है, गोपाल है, सीमा, रीमा, कविता, रमेश, महेश, ये सब क्या है? व्यक्तियों के नाम। फिर पशुओं के नाम, पशुओं में क्या आता है? बैल, घोड़ा, खरगोश, गधा, हाथी, ये सब तो पशु है, पशुओं के नाम। फिर पंछियों के नाम, पंछी भी आपको पता है, मोर, मैना, उल्लू, गौरैया, तोता, कबूतर, है ना, ये सब पंछियों के नाम क्या है? संज्ञा। वस्तुओं के नाम, डमरू, पतंग, तबला, बस, रिक्शा, कार, है ना, कोई भी नाम आ सकते हैं। स्थानों के नाम, मुंबई, पाठशाला, पुणे, मैदान, डोंबिवली, इलाहाबाद, बनारस, तो किसी भी स्थान का नाम आ सकता है। पदार्थों के नाम, पदार्थ में क्या है? दूध, चावल, सोना, मिट्टी, पानी, सब पदार्थ के नाम है। भावों के नाम, बचपन, मिठास, संतोष, सफाई। रिश्तों के नाम, भाई, मौसी, फुफेरा, सहोदर। ठीक है, तो ये सब क्या है? ये सब संज्ञा के उदाहरण है।
संज्ञा किसे कहते हैं? वे शब्द जिनके किसी व्यक्ति, पशु, पक्षी, वस्तु, स्थान या भाव का बोध होता है, उसे हम संज्ञा कहते हैं। ये सब नाम है। अब कुछ प्रश्न है, वो मैं आपको देती हूँ और आप लोग उसका उत्तर मुझे व्हाट्सएप करके बताओ, या मेरा टेलीग्राम पर मेरा ग्रुप है, मैंने ग्रुप बनाया है बच्चों का, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो ये आपका होमवर्क है, बस इतना ही आपका होमवर्क है। निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा चुनिए। इन वाक्यों में जो संज्ञा है वो आपको मुझे कमेंट करके बताना है। व्हाट्सएप पे मुझे आप बताइए या टेलीग्राम से आप मेरे साथ जुड़ जाइए। ठीक है, संदीप मेरा भाई है, इसमें संज्ञा क्या है वो लिखना आपको। बचपन में दूध के दांत निकलते हैं, इसमें संज्ञा क्या है वो आपको लिखना है। किसान ज्वार, बाजरा, मक्का और धान की पैदावार करते हैं। चौथा, नम्रता, संतोष और धैर्य मनुष्य के गुण हैं। पांचवा, जंगल में शेर, भालू, बंदर पाए जाते हैं। इन पांच वाक्यों में जो जो संज्ञा है उसे आप लिखिए और मुझे व्हाट्सएप पे भेजिए या फिर टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, तो बच्चों हमारी आज की पाठशाला यहीं समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you for watching. Bye bye.